हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इस टाइप के gunanfal को ज्ञात करना सिखाएंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को इस टाइप के प्रश्न को बिल्कुल आसानी से हल करने का तरीका सिखाया जाएगा। और इस वीडियो में आप लोगों को तीन टाइप के प्रश्न को हल करने का तरीका बताया जाएगा, जिससे आप लोग भी किसी भी तरह के gunanfal को ज्ञात करना सीख जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो gunanfal ज्ञात करने के लिए ये पहला प्रश्न है, यानी पहला टाइप का प्रश्न है। तो चलिए पहले इसको हल करके सीखते हैं। तो इसको हल करने के लिए पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो है x plus चार है और यहाँ है x minus छः है, यानी इसमें इससे गुणा करना है। तो इस टाइप को गुणा करने के लिए कैसे करते हैं, जैसे पहले इस x में इस x से गुणा कर लेंगे, उसके बाद इस चार में इस x से गुणा कर लेंगे। ठीक, पहला स्टेप क्या करेंगे हम लोग, इस x से इस x में गुणा करेंगे, उसके बाद इस चार में इस x से गुणा कर लेंगे। तो क्या हो जाएगा, x में x से गुणा करेंगे तो ये x square हो जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ x है और गुणा x है तो x पे पावर यहाँ एक है और यहाँ भी पावर एक है। तो जब बेस सेम रहता है यानी आधार सेम रहता है तो उसका पावर क्या होता है, गुणा करने पर जुड़ जाता है। तो x पे पावर दो हो जाएगा, एक और एक मिलकर यहाँ दो हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ क्या हो गया, x square हो गया। उसके बाद यहाँ प्लस है, इसके साथ भी प्लस है, तो प्लस में प्लस से गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा। चार में x से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा। ठीक, अब उसके बाद क्या करेंगे, उसी प्रकार से इस दोनों में इससे गुणा कर देंगे, यानी x में इस माइनस छः से गुणा करेंगे, फिर उसके बाद इस प्लस चार में माइनस छः से गुणा कर देंगे। तो चलिए अब गुणा करते हैं। तो x में जब माइनस छः से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस छः एक्स हो जाएगा, क्योंकि इसके साथ माइनस है, इसके साथ प्लस है। जब प्लस में माइनस से गुणा होता है तो क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। और छः में जब x से गुणा करेंगे तो छः एक्स हो जाएगा। ठीक, उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ प्लस चार में माइनस छः से गुना करना है, तो प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो प्लस माइनस गुना होता है तो क्या होता है, माइनस हो जाता है। उसके बाद चार में छः से गुना करेंगे तो चार छः कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, तो यहाँ चौबीस लिख देंगे। अब आगे क्या करेंगे, यहाँ एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर लिख देंगे, इसके साथ एक्स है और इसके साथ भी एक्स है, यानी इस दोनों को घटाया या जोड़ा जा सकता है। तो पहले देखेंगे इसमें चिन्ह कौन सा है, तो एक के साथ प्लस है और एक के साथ माइनस है। जब एक के साथ प्लस और दूसरा के साथ माइनस रहता है तो वो घट जाता है। तो छः एक्स में से चार एक्स घटाएंगे तो कितना बचेगा, दो एक्स बचेगा, और दोनों में बड़ा क्या है, माइनस वाला है, तो माइनस के साथ दो एक्स यहाँ आ जाएगा। उसके बाद यहाँ माइनस चौबीस है तो माइनस चौबीस लिख देंगे, यानी इस प्रश्न का gunanfal यही आ गया, यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए अब दूसरा टाइप के प्रश्न को हल करके सीखते हैं। तो यहाँ दो नंबर में जो प्रश्न लिए हैं ये इसका दूसरा टाइप है, तो इसको क्या करना है, हल करना है। इसको भी उसी प्रकार से हल करेंगे कि इस दोनों में इससे पहले गुना कर लेंगे, उसके बाद इस दोनों में इससे गुना कर लेंगे। तो चलिए अब गुना करते हैं। तो तीन वाई में चार वाई से गुना करेंगे तो तीन चौका कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, तो बारह लिखेंगे। वाई में जब वाई से गुना होगा तो क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर हो जाएगा, तो वाई स्क्वायर यहाँ लिख देंगे। उसके बाद क्या करना है, इस प्लस दो से इसमें गुना करना है, तो प्लस दो और प्लस यहाँ भी है तो प्लस और प्लस क्या हो जाएगा, गुना करने से प्लस हो जाएगा। उसके बाद दो से जब चार में गुना करेंगे तो दो चौका कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, और इसके साथ y है तो y लगा देंगे, ठीक। तो यहाँ इस दोनों में इसे हम लोग गुना कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, इस दोनों में इससे गुना करेंगे तो यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो यहाँ माइनस हो जाएगा। उसके बाद तीन में तीन से गुना करेंगे, तीन तिहाई नौ हो जाएगा, इसके साथ y लगा हुआ है तो y इसके साथ लगा देंगे, ठीक। अब उसके बाद इस प्लस में इस माइनस से गुना करेंगे तो प्लस में माइनस से गुना करने के बाद माइनस हो जाएगा, और दो में तीन से गुना करने के बाद क्या हो जाएगा, दो तिहाई छः हो जाएगा, तो यहाँ छः लिख देंगे। अब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह वाई स्क्वायर है तो बारह वाई स्क्वायर लिख देंगे। अब इसके साथ भी वाई है और इसके साथ भी वाई है, तो देखेंगे अब इसमें कि जुड़ेगा या घटेगा, तो इसके साथ प्लस है इसके साथ माइनस है, तो जब प्लस और माइनस आता है तो क्या होता है, घट जाता है। तो नौ वाई में से आठ वाई को घटाएंगे तो एक वाई बचेगा, यानी सिर्फ वाई बचेगा। अब देखेंगे दोनों में बड़ा कौन है, तो दोनों में माइनस वाला बड़ा है तो इसके साथ माइनस लग जाएगा, तो यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस वाई लिखेंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ माइनस छः है तो यहाँ माइनस छः लिख देंगे, यानी इस प्रश्न का गुणनफल यही आ गया, यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए अब जो तीसरा टाइप के प्रश्न है उसको हल करके सीखते हैं। तो यहाँ तीन नंबर में ये तीसरा टाइप के प्रश्न है। इससे पहले वाला प्रश्न में क्या था, यहाँ दो पद दिए हुआ था, लेकिन यहाँ क्या है, तीन दिए हुआ है और इसमें दो ही दिए हुआ है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे आइए सीखते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, इस सभी को पहले इसमें गुना कर लेंगे, उसके बाद इस सभी को इसमें गुना करेंगे। तो आइए पहले x से गुना करते हैं। तो तीन एक्स में जब x से गुना होगा तो क्या हो जाएगा, तीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब आइए दूसरा पद से गुना करते हैं, यहाँ y में x से गुना करेंगे तो पहले चिन्ह में कर लेंगे, तो प्लस में प्लस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। उसके बाद y में जब x से गुना करेंगे यानी y गुना जब x होगा तो ये क्या हो जाएगा, इसको वाई एक्स भी लिख सकते हैं या एक्स वाई भी लिख सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, एक्स वाई लिखेंगे, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा, ठीक। अब उसके बाद इस दो से एक्स में गुना करना है तो प्लस में और प्लस से गुना करेंगे तो प्लस हो जाएगा, दो में एक्स से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा, ठीक। यानी इस सभी को इसमें हम लोग गुना कर लिए हैं। अब आगे क्या है, माइनस दो है, यानी इस सभी को इसमें गुना करना है। तो यहाँ पहले हम लोग चिन्ह में गुना करेंगे, यहाँ प्लस का चिन्ह है यहाँ माइनस का चिन्ह है, तो प्लस में जब माइनस से गुना होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब यहाँ तीन में दो से गुना करेंगे तो तीन दूना कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा, और तीन के साथ एक्स लगा हुआ है तो इसके साथ भी एक्स लगा देंगे, ठीक। अब आगे गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और y में जब दो से गुना करेंगे तो यहाँ दो y हो जाएगा, ठीक। अब आगे क्या करेंगे, यहाँ दो है और यहाँ भी दो है, तो यहाँ प्लस में है यहाँ माइनस में है, तो पहले चिन्ह में गुना कर लेंगे, तो प्लस में माइनस से जब गुना करते हैं तो क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, और दो में जब दो से गुना करेंगे तो दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ इसको हम लोग गुना कर लिए हैं, अब इसमें देखेंगे कौन किसके साथ जुड़ेगा या घटेगा, तो आइए आगे सॉल्व करते हैं।
तो आगे जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर है तो इसमें एक्स स्क्वायर वाला एक भी नहीं है तो इसको अकेले लिख देंगे थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक। अब इसके बाद एक्स वाई है तो एक्स वाई इसमें दूसरा और नहीं है, सिर्फ यही एक्स वाई दिए हुआ है, तो क्या करेंगे प्लस एक्स वाई ये हो जाएगा। अब इसके बाद क्या है, एक्स वाला है तो एक्स वाला यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो एक प्लस में है एक माइनस में है, तो क्या हो जाएगा घट जाएगा, छः एक्स में से दो एक्स घट जाएगा तो चार एक्स बचेगा, और इसके साथ माइनस है यानी बड़ा वाला के साथ माइनस है तो माइनस चार एक्स यहाँ लिख देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ माइनस दो वाई है तो सिर्फ यही बचा हुआ है तो माइनस दो वाई लिख देंगे। अब यहाँ माइनस चार है तो माइनस चार लिख देंगे, ठीक। अब इसमें नहीं किसी के साथ कोई जुड़ेगा नहीं घटेगा, तो क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का यही गुणनफल आ गया, यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इस टाइप के प्रश्न को बिल्कुल आसानी से इसी प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.